जय हिंद दोस्तों, सैनिक समाचारों में आपका हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं हेडलाइंस की। हेडलाइंस में बात करूंगा, हाँ जी दोस्तों, पांच परसेंट पेंशन बढ़ोतरी पर लग सकती है मुहर, संसदीय कमेटी की सिफारिश, सिर्फ मामला फाइनेंस मिनिस्ट्री में फंस रहा है। दूसरी बात कहता हूं, अब आखिर सैनिक संगठन क्या करने जा रहे हैं, यानी रेवाड़ी के बाद दो सैनिक संगठनों का ऐलान, आखिर क्या है उनकी रणनीति और उन्होंने एक लेटर जारी किया है, उसके ऊपर करेंगे बात। तो दोस्तों सबसे पहले मैं एक बात कहता हूं कि जैसे कि मामला अटका हुआ है, एक तो पेंशन का ऐसा मामला है कि इसकी संसदीय जो कमेटी है उसने एक सिफारिश की थी माननीय प्रधानमंत्री जी को कि क्यों ना आप जो पेंशन बढ़ोतरी है पैंसठ साल के बाद स्टार्ट कर दो, क्योंकि आजकल एवरेज उम्र लगभग लगभग साठ से पैंसठ साल है। यदि आप अस्सी साल के बाद बीस परसेंट पेंशन की बढ़ोतरी कर रहे हो, उसको आप पैंसठ साल से पाँच पाँच ऐड करिए, पैंसठ साल के बाद पाँच परसेंट, सत्तर के बाद दस परसेंट, पिचहत्तर के बाद पंद्रह परसेंट और अस्सी के बाद आपका जो बीस का टारगेट है एज it is हो जाएगा। लेकिन इसको फायदा फायदे के लिए हो और आज की जीविका, आज की परिस्थिति के हिसाब से, आज की रिपोर्ट के हिसाब से आपने एक एवरेज आयु के हिसाब के देखना चाहिए कि जो पेंशनर है उसको पैंसठ साल के बाद लागू है। अब इसके ऊपर क्या हो रहा है, लेटेस्ट क्या खबर है, इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों यह letter railway senior citizen welfare society और उन्होंने हेड ऑफिस, अ, दिल्ली का तरफ से दिया हुआ है। पांच सितंबर दो हज़ार तेईस को लेटर लिखा है ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस। अब मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस को लिखा है और कॉपी सभी को किया है, आखिर मतलब कहाँ है कि मामला क्या फंसा है, यानी संसद में इसके ऊपर क्या बहस हुई थी और रिकमेंडेशन भी जा चुकी है, लेकिन क्या मामला है, क्या उन्होंने दोबारा इस चीज को चुनाव से पहले उठाया, इसके इसमें देखते हैं। उन्होंने लिखा है कि government of India north block madam, ये बिल्कुल सीता निर्मल हैं तो मैडम संबोधित किया है, grant of additional pension five percent, ten percent, fifteen percent, twenty percent at the age of sixty five, seventy, seventy five and eighty years respectively. Reference दिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया DOPPW और, अ, नंबर सो एंड सो उन्होंने चार चार दो दो हज़ार बाईस को हवाला दिया है कि ये लेटर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का था जिसमें रिकमेंडेशन थी। अब कह रहे हैं कि parliamentary standing committee on pensioner grievance in it is one one zero report wide recommendation number three point two eight had recommended that the committee is the view that government should sympathetically consider the demand of pension association for five percent additional quantum of pension on attending the age of sixty-five, ten of ten percent of seventy, fifteen on seventy-five and twenty on eighty, the pensioners as per table below. उन्होंने ये ऑन अटेंडिंग द एज और उसका कितना बढ़ेगी इसके लिए उन्होंने पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की सिफारिश को याद दिलाया। फाइनेंस मिनिस्ट्री को लिखा है कि मामला आपके पास है, विचाराधीन है और आप इसमें विनम्रता से बुजुर्ग लोगों पर दया करिए, कृपालु बनिए, ये लिखा हुआ है। आखिर और क्या लिखा है जरा सुनते हैं।
Ministry of Department of Pension and Pension Welfare vide their above referred letter has stressed in early implement of above recommendation of the Parliament Committee. उन्होंने बोला आप इसको ऊपर जल्दी विचार कर सकते हैं। The government seem to agreement of the above said recommendation for additional pension so and so not implement the same due it is financial implication as mention in one twenty report Parliament Committee on Pension Grievance. उन्होंने जब इसका जवाब मांगा तो ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास अटका हुआ है, जरा इसके ऊपर आप बोल सक जवाब दीजिए। The pensioners continue to suffer due to ever rising cost of sustain old age. Pensions लगातार बढ़ती उम्र में सस्टेन कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, फेलिंग हेल्थ, उनकी हेल्थ डाउन हो रही है, राइजिंग यानी मेडिसिन का खर्चा है, दवाई का खर्चा है। और आज के युग में आपने सोशली और फैमिली फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देख सकते हो कि आपके पास पैसा खर्च हो रहा है दवाई में तो घर वाले भी आपकी तरफ से मुंह मोड़ लेते हैं, इसलिए इनकी पेंशन में बढ़ोतरी आप sympathetically keeping view hardship of the pension with every passing year of age, the government of India may please consider the proposal sympathetically and provide the requisition fund of the same. आप फंड प्रोवाइड करने के लिए जरा आगे आइए और इनके ऊपर थोड़ा सा मेहरबानी करिए जो पेंशनर्स आपसे गुहार लगा रहे हैं। It is therefore requested above the recommendation may please implement for grant of additional pension of 5%, 10%, 15 and 75 according to the age. इन्होंने लिखा है Harcharan Singh secretary general R C C W S के हैं। यानी ये मामला बहुत अच्छे समय पे उठाया है, ये बात जबरदस्त है। आप समझ सकते हो कि पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी ने रिकमेंडेशन दी है, सभी लोगों ने इस पर किसी ने आपत्ति नहीं जताई थी। उन्होंने कहा है कि 80 साल के बाद 20 परसेंट देने का कोई औचित्य नहीं, आप इसको पाँच पाँच परसेंट पैंसठ साल की एज से शुरू कर दो, सबके लिए बेनिफिट है, सबको इस एज से गुजरना है, सबको इस दौर से गुजरना है और सबके साथ समान तकलीफ है। ये पूरे केंद्रीय कर्मचारी नहीं, इस सभी पेंशनर्स का मामला है दोस्तों। चलो अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अब आगे जैसा कि आपने 17 तारीख को पिछले संडे को रेवाड़ी में बड़ा धमाका देखा, चहल पहल देखी, आज सुर्खियों में बना हुआ है कि भीड़ भी ज़्यादा थी और सब चीज़ें ज़्यादा थी और निसंदेह उसकी बहुत बड़ी सक्सेस हुई है। अब आगे क्या कर रहे हैं, आगे voice of ex serviceman Veer Bahadur Singh और फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन और इनकी जो एक मीटिंग है, इन ये क्या करने जा रहे हैं आपको पता होना चाहिए कि हम और आप इनके कॉल पर जाते हैं, इनसे जुड़े हैं और इनके वीडियो देखते हैं सोशल मीडिया पे, तो हमें जानने का पूरा हक है। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं कि आखिर 24 सितंबर को फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन ने क्या कॉल किया है दोस्तों, इसके बारे में बात करूंगा। यानी इनकी 17 तारीख को कठुआ में एक राष्ट्रीय स्तर की डेलीगेट्स की मीटिंग थी, नई काउंसिल के चुनाव का प्रस्ताव पारित किया। यानी ये एडहॉक कमेटी है जिसके अध्यक्ष माननीय अर्जुन सिंह जी हैं और जो भी आप इनको देखते हो यानी एडहॉक थी ये अंतरिम बंदोबस्त था। अब इसके लिए स्थायी बंदोबस्त के लिए ये चुनाव कराने के लिए 24 तारीख को अधिसूचना जारी कर रहे हैं।
इसके लिए नामांकन फॉर्म यानी इक्कीस तारीख को फॉर्म भरे जाएंगे कौन, और इसका ईमेल आईडी इन्होंने दिया है F A B unity at the rate Gmail dot com पर भेजा जाए। नामांकन वापसी बाईस सितंबर शाम को छः बजे तक होगी और चुनाव चौबीस सितंबर को दोपहर एक बजे से पाँच बजे तक ऑनलाइन होंगे दोस्तों। तो जो भी आ, इनके मेंबर हैं, इनका ऑनलाइन आईडी मैंने बता दिया। नामांकन फॉर्म फेडरेशन की नई मेल आईडी पर भेजा जा रहा है। आज के बाद इसी मेल आईडी से संपर्क करें। पुरानी मेल आईडी इनकी चोरी हो गई थी, जो भी है इस तरह की अफवाह है और ध्यान रखें। हर संगठन का अध्यक्ष एक डेलीगेट बोर्ड देता है। ऑनलाइन चुनाव के लिए गूगल लिंक आपको समय से भेज दिया जाएगा। आंदोलन के अगले चरण का फैसला चौबीस तारीख को जो नई काउंसिल होगी उसके बाद होगा। और इन्होंने नीचे अध्यक्ष अर्जुन सिंह का साइन है, स्टैंप लगी है, ये रजिस्टर्ड एक लेटर है, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यानी इनका संदर्भ है या मैं निकालूं कंक्लूड करूं तो इनकी चौबीस तारीख को एक नई आ, कमेटी बनेगी, इसके अध्यक्ष होंगे। उसके बाद इसको फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन को नई दिशा और दशा तय करेंगे, क्या ले जाना है और वन रैंक वन पेंशन की विसंगतियों को लेकर इनके नए क्या कदम होंगे, ये बाद में डिसाइड होगा। तो ये थी इनकी न्यूज के ऐप भी है, जिससे बहुत सारे दावा करते हैं, डेढ़ सौ दो सौ संगठन जुड़े हैं, उनके लिए खबर है। बाकी सैनिकों का भी दायित्व बनता है कि हर खबर पर आपकी नज़र हो। दूसरा बात कहता हूं, जिसने रामलीला मैदान पर एक बड़ी रैली की थी, वॉइस ऑफ एक्स-सर्विसमैन सोसाइटी, इनके साथ भी बहुत सारे संगठन जुड़े हुए हैं, संगठन जुड़े हैं दोस्तों, लोग तो जुड़े हैं। अब उनका क्या आह्वान है, उसके लिए उन्होंने मीटिंग डिसाइड की है आठ अक्टूबर को। उन्होंने बोला आमंत्रण पत्र दिनांक आठ अक्टूबर दो हज़ार तेईस, स्थान कॉन्स्टिट्यूशन क्लब दिल्ली। हाल ही में छह अगस्त दो हज़ार तेईस और सत्रह सितंबर दो हज़ार तेईस को क्रमशः रामलीला मैदान और दिल्ली हुड्डा मैदान रेवाड़ी में ऑनरी कमीशन अफसर, जूनियर कमीशन अफसर, नॉन कमीशन अफसर, अदर रैंक्स द्वारा राष्ट्रीय स्तर की प्रभावशाली रैली हुई। रामलीला मैदान में हम लोगों ने कसम खाई थी कि जब तक नीचे के रैंकों के साथ होने वाले सभी तरह के भेदभाव, चाहे वो आर्थिक हों, सामाजिक है, जब तक मिट नहीं जाते संघर्ष जारी रहेगा। इसी क्रम में आगे की ओर प्रभावशाली रणनीति तय करने के लिए राष्ट्र के लिए संगठनों की एक बैठक आठ अक्टूबर दो हज़ार तेईस को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब नई दिल्ली में आयोजित की जा रही है। वैकल्पिक स्थान नियर घितोरनी मेट्रो स्टेशन के पास एक बैंकेट हॉल रिजर्व रखा है, ये वैकल्पिक है। भारतवर्ष के सभी संगठनों को इस बैठक के लिए आमंत्रित किया जाता है। इस पोस्ट को आमंत्रण पत्र समझा जाए। सभी संगठन के अध्यक्ष, सचिव, संगठन द्वारा नामित पदाधिकारी अवश्य भाग लें। Veer Bahadur Singh, chairman, United Front of Ex Serviceman, national coordinator, Voice of Ex Serviceman Society. और ये कल उन्होंने ये डाला है। तो दोस्तों, वन रैंक वन पेंशन की विसंगतियों के लिए अभी आपने देखा कि सत्रह के बाद अभी एक आठ अक्टूबर को मीटिंग कर रहे हैं कि आगे हमने कैसे बढ़ना है। लगातार सुप्रीम कोर्ट है, ए एफ टी है, उसके साथ मुद्दे आपके आ, समांतर चले जा रहे हैं। एम एस पी का मुद्दा हो, चाहे आपको एक्स ग्रुप का मुद्दा हो, चाहे आपकी दूसरे मुद्दे हैं। और सवेरे मैंने एक डाला था, एक ज्ञापन दिया है, ज़बरदस्त ज्ञापन है, उसमें क्लियर चीज़ें लिखी हैं। तो सब अपनी अपनी जगह कोशिश कर रहे हैं। आज की खबरों में इतना ही, बनी रही हमारे साथ।